अरे चिंटू बता एक टोकरी में दस आम है अगर आठ सड़ गए तो कितने बचे?
सर जी दस ही बचेंगे।
अरे गधा दस कैसे बचेंगे? ये तो बता आठ तो सड़ गए।
मास्टर जी अरे आम सड़ गए तो क्या संतरे या केले थोड़ी बन जाएँगे? रहेंगे तो आम ही ना तो दस ही तो बचेंगे।
दोस्तों स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों आज मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप मोबाइल से अपने से कैसे कार्टून वीडियो बना सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है। इसके लिए आपको ना तो कंप्यूटर की ज़रूरत, ना लैपटॉप की, ना पीसी की। आप घर बैठे अपने मोबाइल से कार्टून वीडियो बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको कभी भी। इसके लिए बस आपको एंड्रॉयड मोबाइल चाहिए और आपके मोबाइल में नेट का रिचार्ज होना चाहिए, जो अमूमन सबके ही होता है। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं हम वीडियो की। वीडियो को आपको स्किप नहीं करना है, नहीं तो चीज़ें छूट जाएंगी और आपका कार्टून सही से बनेगा नहीं, इसलिए आपको एक एक चीज़ ध्यान से देखनी है। तो सबसे पहले जब हम ये एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो ऐसा इंटरफेस खुलेगा। अब आप कहोगे सर एप्लीकेशन, तो एप्लीकेशन का नाम मैं आपको बता दूंगा, आप वीडियो को पॉइंट टू पॉइंट देखिए, आपको एप्लीकेशन का नाम भी मिल जाएगा। आप वीडियो को थोड़ी भी स्किप मत कीजिए, ठीक है, अंत तक बने रहिए, आपको एप्लीकेशन का नाम भी मैं बताऊंगा। तो दोस्तों देखिए, ऐसा जब इंटरफेस खुलेगा तो आप सबसे पहले इस पर क्लिक करिए। जब इस पर क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारी चीजें खुलेंगी। देखिए इंपोर्ट जी I F, देखिए import G I F, import image, text, add music, ये क्या क्या काम आते हैं मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूं यहीं। देखिए दोस्तों, जब आप इंपोर्ट जी I F पे करोगे तो देखिए आपके मोबाइल में जो भी जी I F आप मोबाइल से लेना चाहें, फाइल मैनेजर, गैलरी, कहीं से भी ड्राइव, जिस भी फोल्डर से लेना चाहें वहां से ले सकते हैं। क्लियर है। आप इंपोर्ट इमेज, तो आप इमेज भी अपने मोबाइल से इंपोर्ट कर सकते हैं, आपको जो अच्छी लगानी हो कार्टून में आप लगा सकते हैं। आप ऐड टेक्स्ट, तो टेक्स्ट भी कोई जो आप अपने हिसाब से लिखना चाहो कुछ भी लिख सकते हैं। ऐड म्यूजिक, तो दोस्तों ऐड म्यूजिक में मैं आपको बता दूं कैसे, जब आप ऐड म्यूजिक पे क्लिक करोगे तो ऐसे इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। तो आप देखिए, अब जैसे ये फनी वाला है इंटरफेस, ये तो मैंने फनी वाला प्ले किया तो ऐसी आवाज आपको आ रही है। जो भी आपको हैप्पीनेस, सैड, बहुत सारे इसमें नीचे तक बहुत सारे हैं। आप कोई भी अपना मन के हिसाब से, पसंद के हिसाब से बैकग्राउंड म्यूजिक यूज कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, अब ये देखिए मेन चीज ये है यहाँ से बैकग्राउंड और करेक्टर। तो आप जब बैकग्राउंड पे क्लिक करोगे तो आपका ये ऐसे ओपन होगा। जब आपका ऐसे ओपन होगा तो आप देखिए कोई भी बैकग्राउंड ले सकते हैं, बहुत सारे बैकग्राउंड है यहाँ पे। तो मैं लेता हूँ क्लासरूम का।
ये वाला क्लासरूम के लूँगा, ठीक है। इससे के बाद देखिए आपको क्या करना है, मैं आपको समझा देता हूँ। बैकग्राउंड जब आप ले लोगे, अभी मैंने लिया नहीं है, तो आप फिर जाओगे करेक्टर पे। करेक्टर जब आपके खुलेंगे तो ऐसे करेक्टर बहुत सारे खुल जाएँगे। देखिए इसमें बहुत सारे हैं, लड़के की, लड़की की, जैसा भी आप लेना चाहो। देखिए इसमें नमो, रागा, केजू, ऐसे बहुत सारे, देखिए केजरी, ऐसे बहुत सारे करेक्टर हैं। देखिए साहब ही है इसमें। तो आप आज मैं लेता हूं दोस्तों नमो और रागा वाला, क्लियर है, ये दो लेता हूं, क्लियर है। इन दो पर लेने के लिए इन पर क्लिक करना होगा, बस वन टैप या टू टैप क्लिक, जैसे भी आपके मोबाइल की प्रोसेसिंग होगी उस हिसाब से आ जाएगा, क्लियर है। तो मैं ये ले लेता हूं अभी, ये दोस्तों मैंने ले लिए। देखिए अब इनको हम क्या कर सकते हैं, ये जो है इससे हम इनको स्लाइड खिसका सकते हैं। कैसे, देखिए ये देखिए मैं इसको ऐसे खिसका सकता हूं इस पे क्लिक करके। तो देखिए मैं राहुल को बना देता हूं स्टूडेंट आज के लिए। ये जो रागा है इसको हम नाम दे देते हैं चिंटू, क्लियर है। और ये जो इस इनको टीचर बना देते हैं हम, तो देखिए कुर्सी पर बिठा देते हैं। अब दोस्तों देखिए आपको इनको पैर मोड़ने हैं ना, तो आप मोड़ भी सकते। देखिए आप उंगली से क्लिक करिए पैर पे यहाँ, और आप इनको आराम से मोड़ सकते हैं, टर्न कर सकते हैं। देखिए जैसे आप टर्न करना चाहें तो आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। देखिए ये टर्न हो रहा है, ये जूता टर्न हो गया, ये पैर टर्न हो गया, ये दूसरा पैर टर्न हो गया। देखिए क्लियर है। तो आप इसको आराम से कुर्सी पर बिठा दो। तो कुर्सी पर देखिए अब आपको ऐसा लग रहा है कुर्सी पर बैठा हुआ है करेक्टर, क्लियर है। ऐसे ही राहुल जी को स्टूडेंट वाली बेंच पे बिठा दिया, जिसका नाम हमने चिंटू दिया है, और इनका नाम मास्टर जी, क्लियर है। तो ये इसको पढ़ा रहे हैं। अब हमें कार्टून कैसे बनाना है, ध्यान से देखिए। यहाँ से मेन काम और ज्यादा स्टार्ट होता है, ध्यान रखने वाली चीजें। तो दोस्तों देखिए आप इसके ऊपर जो है ना क्लिक करिए यहाँ इन कहीं भी, तो यहाँ क्लिक करोगे ना आप तो ऐसी चीज, ऐसा इंटरफेस आपको खुलेगा। अब आपको लेना है इस, इनका मूड डिसाइड करना है कि हैप्पी है, नॉर्मल है, एंग्री है। तो मैं नॉर्मल मूड पे क्लिक करता हूँ। जब नॉर्मल मूड पे क्लिक करता हूँ तो ऐसा आपके आ जाएगा, क्लियर है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, आप स्टूडेंट का भी आप कोई भी मूड ले सकते हो, क्लियर है, सेटिंग पे क्लिक करके। अब देखो इसमें सेटिंग दिख नहीं रही, तो हम थोड़ा सा स्टूडेंट को इधर खिसका लेते हैं। अब देखिए ये सेटिंग दिख जाएगी आपको, ये दिख रही होगी, देखो ये है ना। अब इसको बड़ा करना है तो आप बड़ा भी कर सकते हो, जूम करना है तो जूम भी कर सकते हैं, जूम करते हैं आप यहाँ पे क्लिक करके जूम कर सकते हैं। देखिए पर हमको जूम नहीं करना है तो हमने छोटा ही कर लिया, क्लियर है। आगे देखिए दोस्तों, आगे क्या करना है आपको, सबसे पहले इनको आपको जो भी बोलना हो तो ये वो कैसे बोलना है, आपका ये माइक दिख रहा है, माइक, इस पे क्लिक करके बोलना है। क्लियर है? लेकिन आपको इससे पहले इनकी आवाज सेटअप करनी होगी, तो आवाज सेटअप कर लेते हैं हम। ये देखिए, मैं इस पे दोबारा क्लिक करूंगा, किस पे, मो-, जो मोदी जी वाला ये दिख रहा है कार्टून, इस पे क्लिक करूंगा तो ये सेटिंग आ गई। सेटिंग पे जब मैं क्लिक करूंगा तो देखिए ये आपको दिख नहीं रहा है, मैं इसको थोड़ा सा और छोटा कर देता हूँ कार्टून को, जिससे आपको दिख जाए, या नीचे कर देता हूँ। तो ये देखिए, ये जब इस, इसको इधर लेके छोटा कर देता हूँ, थोड़ा सा करूंगा इसको, तो ये आपको सही दिख जाएगा। क्लियर है? अब ये सेटिंग दिख रही है आपको, ये इस पे क्लिक करिए आप सेटिंग पे। जब आप सेटिंग पे क्लिक करोगे तो आपको स्पीच सेटिंग आई होगी, तो ऐसे इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। अब आपको देखिए टेम्पो करना है या पिच करना है, तो आपको अगर बड़े आदमी की आवाज निकालनी है तो टेम्पो अधिक रखना है आपको, ठीक है, अधिक अपने हिसाब से जो भी आपको रखना हो। और अगर आपको छोटे आदमी की, बच्चे की आवाज निकालनी है, लेडीज की, तो आपको पिच ज्यादा रखना पड़ेगा। क्लियर है? तो मुझे अभी ये मोदी जी थोड़े बड़े हैं तो मुझे ये टेम्पो ज्यादा करना पड़ेगा। क्लियर है? आप देखो यहाँ चेक भी कर सकते हो, ये जो माइक का है इस पे आप बोलिए, कुछ भी बोलिए तो आपको आवाज से पता चल जाएगा। मैं क्लिक करता हूँ, देखो दोस्तों मैं कार्टून की आवाज दे रहा हूँ, ध्यान रखना, आपको मेरी आवाज आएगी लेकिन बाद में आपको कार्टून की आवाज सुनाई देगी। देख, देखिए दोस्तो, अब आप इसको यहाँ से प्ले करके देख सकते हो, देखिए, जिससे आपका आवाज सेटअप हो जाए। देखिए यहाँ से प्ले करिए,
अरे चिंटू बता, एक टोकरी में दस आम है, अगर आठ सड़ गए तो कितने बचे?
क्लियर।
अरे चिंटू।
अब देखिए आप इसको आवाज को कैसे कम ज्यादा कर सकते हैं, देखिए अब और देखिए,
अरे चिंटू बता, एक टोकरी में दस आम है, अगर आठ सड़ गए तो कितने बचे?
अब देखिए आवाज चेंज हो रही है। अब देखिए और आवाज आप चेंज कर सकते हो, देखिए
अरे चिंटू बता, एक टोकरी में दस आम है, अगर आठ सड़ गए तो कितने बचे?
क्लियर है। अब आपको थोड़ा सा और पिच को भले आगे बढ़ा सकते हो,
अरे चिंटू बता, एक टोकरी में दस आम है, अगर आठ सड़ गए तो कितने बचे?
है ना। आप इस हिसाब से आवाज अपना सेटअप कर सकते हो।
अरे चिंटू बता, एक टोकरी में दस आम है, अगर आठ सड़ गए तो कितने बचे?
देखिए आपको बार-बार ये सेटअप करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब आप क्या करिए, इसको मैंने डिलीट कर दिया यहाँ से। अब आप ये जो चिंटू है इस पर क्लिक करिए, इसकी सेटिंग करिए और इसकी भी स्पीच सेट करिए। देखिए दोस्तों यहाँ से स्पीच सेट करोगे तो देखिए।
क्लियर है? तो देखिए,
सर जी दस ही बचेंगे।
है ना? अब इसकी हमने आवाज़ थोड़ी ज़्यादा पतली हो रखी है तो हम इसको और कर देंगे, देखिए।
सर जी दस ही बचेंगे।
और आप अपने हिसाब से आवाज़ सेट,
सर जी दस ही बचेंगे। सर जी दस ही बचेंगे।
देखिए, आप इसको और पिच कर सकते हो,
सर जी दस ही बचेंगे।
है ना? अब ये लग रही है कि बच्चे की आवाज़ है, क्लियर है? तो अब इसको हम इसको भी यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। अगर अगर आपको आवाज़ पसंद नहीं आई हो, कोई भी मिस्टेक हो गई तो आप इस पर क्लिक करके डिलीट कर सकते हैं। अब हमारी दोनों आवाज़ सेटअप हो गई। अब आपको क्या करना है, एड फ्रेम जो दिख रहा है ना, एड फ्रेम, ये देखिए, ये आ रहा है, इस पे एड फ्रेम दिख रहा है, एड फ्रेम पे आप क्लिक करिए, आपको मूड वूड सेट सब चीज़ हो गई तो ये करिए। देखिए अब एड फ्रेम पे, एड फ्रेम पे जाओगे तो अब क्या करना है आपको, ये देखिए आप इसको माइक को आप दूर भी ले जा सकते हो खिसका के, देखिए अपने हाथ से, अगर आपको दिक्कत हो रही है तो देखिए मैंने दूर ले लिया। बने दोस्तों ध्यान से देखना, स्किप मत करना है ना, नहीं तो चीजें छूट जाएंगी। एक एक चीज इंपॉर्टेंट चल रही है आपके लिए। अब इस पे देखिए माइक पे क्लिक करोगे आप, देखिए यहाँ से क्लिक करो माइक पे, तो देखिए अब आपको इसका टीचर का मुंह भी हिलता दिखेगा, देखिए
अरे चिंटू बता, एक टोकरी में दस आम है, अगर आठ सड़ गए तो कितने बचे?
क्लियर है। तो ऐड आपके ये हो गया, तो दोबारा आप ऐड फ्रेम पे जाइए, ऐड फ्रेम पे क्लिक करिए और ये देखिए अब चिंटू बोलेगा, तो चिंटू वाले माइक पे क्लियर है। मैंने थोड़ी सी आवाज़ मेरी इधर बोल रहा था, उधर चिंटू की आवाज़ नहीं, मुझे चिंटू की आवाज़ बोलनी थी, इसलिए मुझे चिंटू की आवाज़ डिलीट करनी पड़ी। तो देखिए मैं चिंटू वाले माइक पे क्लिक करता हूँ और चिंटू की बात बोलता हूँ। अब देखिए आप सुन सकते हो चिंटू की आवाज़,
सर जी दस ही बचेंगे।
क्लियर है। अब दोबारा आपको टीचर को बुलवाना तो आप फिर से ऐड फ्रेम पे क्लिक करिए। अब देखिए
अरे गधा, दस कैसे बचेंगे ये तो बता, आठ तो सड़ गए।
क्लियर है। अब आप फिर दोबारा ऐड फ्रेम पे जाइए।
क्लियर है? अब देखिए दोस्तों,
मास्टर जी अरे आम सड़ गए तो क्या संतरे या केले थोड़ी बन जाएँगे? रहेंगे तो आम ही ना, तो दस ही तो बचेंगे।
अब इसको फिर से ऐड फ्रेम पे क्लिक कर दीजिए। अब देखिए दोस्तों, अब आपका जैसे ही आप हम थोड़ा सा क्या छोटा ही बनाते हैं क्योंकि आपको चीजें समझ में आ गई, लंबा करेंगे तो और वीडियो लंबी खींचेगी, आप भी परेशान हो रहे होंगे। तो ये वाला साइन है ना, ये इस पे आप क्लिक करेंगे तो ये सारे मिक्स हो जाएँगे। देखिए मैं करता हूँ इस पे क्लिक।
अरे चिंटू बता, एक टोकरी में दस आम है, अगर आठ सड़ गए तो कितने बचे?
सर जी दस ही बचेंगे।
अरे गधा, दस कैसे बचेंगे ये तो बता, आठ तो सड़ गए।
मास्टर जी अरे आम सड़ गए तो क्या संतरे या केले थोड़ी बन जाएँगे? रहेंगे तो आम ही ना, तो दस ही तो बचेंगे।
क्लियर दोस्तों, अब आपको क्या करना है, इसको आप शेयर, ये देखिए दोस्तों शेयर का साइन आ रहा है, इस पर आप शेयर कर सकते हैं। ठीक है, शेयर पे क्लिक करेंगे आप तो देखिए दोस्तों शेयर पे क्लिक करता हूं मैं। जब शेयर पे क्लिक करूंगा तो आपका ऐसा इंटरफेस खुलेगा। आप इसको कुछ भी नाम दे दीजिए, मैंने जैसे इसको नाम दे रखा है तीन, या कुछ भी दे सकते हैं आप, जैसे मैंने तीन दे दिया तो मैं ठीक है। अब इस पे ऐड टैग पे जाइए, आप ऐड टैग पे देखिए आप फनी, पॉलिटिक्स, जोक और नेक्स्ट पे कर दीजिए। जब नेक्स्ट पे करोगे तो आपके देखिए मैंने सेव टू फोन कर रखा है, यानी ये वीडियो मेरी फोन में सेव हो जाएगी। क्लियर है। और इसको आप इस एप्लीकेशन पे दोस्तों पोस्ट भी कर सकते हैं। क्लियर है, ये पोस्ट का निशान आ रहा है। तो दोस्तों पोस्ट आप करेंगे तो ऐसे ही आपकी जैसे टिकटॉक पे वीडियो बनती है वैसे वीडियो बन सकती है। और दोस्तों साथ में आपके फ़ोन में भी ये वीडियो सेव हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। मैं पोस्ट पे जब क्लिक करूंगा, अब दोस्तों ये ध्यान रखना, ये एप्लीकेशन आप जब इसको कंप्लीट कर लोगे तो ये फेसबुक या आपकी जीमेल आईडी मांगेगा, तो आप किसी चीज़ से भी इसको कनेक्ट करके चला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं पोस्ट पे जब दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और कमेंट्स में बताएं। अगर आप किसी अन्य सब्जेक्ट पे वीडियो चाहते हो तो हमें कमेंट्स में लिख के बता सकते हो, या कैसी लगी वीडियो वो भी आप बता सकते हो। साथ में ही आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि आपको अगली चैनल वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए वीडियो डलते ही आपको। और अगर कोई प्रॉब्लम हो तो हमें कमेंट्स में बता सकते हो, आपकी सारी समस्याएं दूर की जाएंगी। क्लियर है। आगे दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि अपनी राय जरूर हमें कमेंट्स में दें। अब देखिए दोस्तों आगे मैं आपको एप्लीकेशन के बारे में और चीज़ें बताता हूं, कौन सा एप्लीकेशन है। आइए तो आप किसी चीज़ से भी इसको कनेक्ट करके चला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं पोस्ट पे जब क्लिक करूँगा, देखिए अभी थोड़ा सा नेटवर्क प्रॉब्लम आ रहा है, तो पोस्ट पे जब क्लिक करूँगा तो ये देखो सेविंग मोड में जा रही है। अब ये आपके सेविंग जितनी देर में होगी जितना आपके वो होगा, क्लियर है। ये आपके इंटरनेट के ऊपर डिपेंड कर सकता है, क्लियर है कि कितनी देर में होगी और आपके फोन में आ जाएगी। अब बताता हूं मैं आपको एप्लीकेशन का नाम। एप्लीकेशन का नाम है आपके ट्यून कार्ट, क्लियर है। ट्यून कार्ट है, इसको आप प्ले स्टोर पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं। ये आपका एप्लीकेशन है, मैं आपको दिखा देता हूँ प्ले स्टोर पे भी, जिससे आपको टेंशन नहीं रहे। प्ले स्टोर पे दिखाता हूँ मैं आपको। तो देखिए आपको प्ले स्टोर पे फ्री डाउनलोड में मिल जाएगा, आप यहाँ सर्च कर सकते हैं। देखिए देखिए ये आ गया, मेरा हिंदी हो रखा है ये, तो ट्यून कार्ट आ गया। देखिए ये दोस्तों यहाँ लिखा हुआ आ गया, इसको आप क्लिक करिए यहाँ पर, तो जब क्लिक करोगे आप देखिए तो आपके ये एप्लीकेशन आ जाएगा। देखिए ये, ये आपका एप्लीकेशन है जिसकी मैं बात कर रहा था। आप इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। देखिए मेरे दोस्तों, मेरे पहले से ऑलरेडी ये डाउनलोड हुआ हुआ है, इसलिए ओपन लिखा आ रहा है। तो आप इसको फ्री डाउनलोड कर सकते हो, इसका कोई चार्ज नहीं है यहाँ डाउनलोड करने का। आप आराम से वीडियो बना सकते हो। और अगर कोई भी दिक्कत रह गई हो तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। और दोस्तों जल्दी मैं आपको दूसरी वीडियो लेके आऊँगा जिसमें आपको और भी अच्छी बेहतरीन एनिमेशन वीडियो बनाना सिखाऊंगा और लंबे कार्टून बनाना सिखाऊंगा। ठीक है, आप जितने मर्जी है जैसा कार्टून लंबे बना सकते हो, जितने टाइम का आपको बनाना हो। तो बताइए दोस्तों कमेंट्स में कि आपको वीडियो कैसी लगी, और साथ में ये भी बताइए दोस्तों आप, सॉरी साथ में आप दोस्तों शेयर भी और सब्सक्राइब ना करना भूलें। क्लियर दोस्तों, सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you दोस्तों।